अगर आपको ठीक से ट्रेड मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट करना आता है, खुद एक Trading के लिए एक रूल्स बनाया कि ये रूल्स के अंदर आपको मनी मैनेजमेंट करना है और ट्रेड मैनेजमेंट करना है, तो फिर ये जो हैमर और Inverted Hammer Candlestick फॉर्मेशन होता है, इसके ऊपर आप Trading करके बहुत सेफ्टी के साथ बहुत पैसा जनरेट कर सकते हो। और मैं बार-बार एक ही बात बोलता हूँ कि Trading मेथड जितना सिंपल होगा उतना ज़्यादा पावरफुल होता है, उतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है और उतना ज़्यादा प्रॉफिटेबल भी होता है। ओके, तो यहाँ पे मैंने जो लिखा है कि पावर ऑफ हैमर और Inverted Hammer Candlestick for safe Trading, ये सेफ Trading ये जो वर्ड लिखा है ये बहुत मीनिंगफुल वर्ड है। तो ये video में आप लोग समझ पाओगे कि सेफ Trading मतलब कैसा Trading हो सकता है। ठीक है, तो मैं एक Price Action Developer हूँ, शॉर्ट टर्म Trading स्पेशलिस्ट और Trading कोच। मेरा नाम pravakar Roy है। तो अभी चार्ट पे जाएंगे तो चार्ट पे आप लोगों को पूरा समझ में आ जाएगा कि मैं सेफ Trading का मतलब क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो, मैं एस एन पी का पाँच मिनट का चार्ट लिया, तो यहाँ पे देख पा रहे हो कि स्ट्रॉन्ग बियरिश ट्रेंड चल रहा था। तो स्ट्रॉन्ग बियरिश ट्रेंड में कौन सा कौन सा पोजीशन पे Inverted Hammer शेप का Candlestick फॉर्मेशन हुआ था, देख लो। एक है, यहाँ पे एक है, उससे पहले ये एक है, यहाँ पे एक है, ये भी एक है। तो ये इन्वर्टेड शेप का हैमर Candlestick है। ओके, तो इससे पहले मैं ये चैनल पे इसके ऊपर Trading कैसे करना है बहुत अच्छा से समझाया और इसको मैंने क्वीन Candlestick नाम दिया है। क्वीन Candlestick क्यों? चेस गेम अगर खेलते हो तो आप लोगों को मालूम रहेगा कि क्वीन का कितना ज़्यादा पावर रहता है, वही सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है। और राजा को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा पावर क्वीन के पास दिया जाता है। अगर आप trader हो तो आप ये क्वीन Candlestick के साथ अगर आप दोस्ती करोगे ठीक से तो फिर आप किंग बन सकते हो, इसका उतना क्षमता है। ओके, तो देखो क्वीन Candlestick मैं यहाँ पे ड्रॉ करके आपको थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूँ। तो ये हो गया एक Inverted शेप हैमर Candlestick. तो अगर ऐसा Candlestick फॉर्मेशन हुआ तो आपका व्यू बियरिश है, तो फिर आप इसके नीचे सेल करोगे, स्टॉप लॉस ऊपर रखना है। अगर आपका व्यू बुलिश होता ये Candlestick फॉर्मेशन के बाद, तो आपको जरूर ये वीक का बीच में बाइंग करना है, स्टॉप लॉस तब नीचे रखना है। इतना समझ में आया कि कहाँ पे आपको एंट्री लेना है, कहाँ पे एसएल रखना है। और ये जो Trading मेथड है ये सबसे ज़्यादा एप्लीकेबल है जब स्ट्रांग बुलिश ट्रेंड चलता है या बियरिश ट्रेंड चलता है। तो बियरिश ट्रेंड के लिए Inverted Hammer शेप का Candlestick बहुत ज़्यादा मायने रखता है, और जब बुलिश ट्रेंड होता है तब हैमर Candlestick बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो देखो यहाँ पे जो बियरिश ट्रेंड चल रहा था, तो यहाँ पे देखो कि एक रिट्रेसमेंट हो रहा था। तो पहले एक बियरिश ट्रेंड है और इस, ये जो क्वीन Candlestick है Inverted Hammer, ये सपोर्टेड बाय ग्रीन कैंडल। तो आप क्या करोगे, जरूर ये पोजीशन पे सेल करना है, स्टॉप लॉस ऊपर रखना है, समझा। ये पोजीशन पे भी देखो आपको नीचे लिमिट ऑर्डर लगाना है, ऊपर स्टॉप लॉस लगाना है। यहाँ पे भी देख लो नीचे लिमिट ऑर्डर लगाओ और ऊपर में स्टॉप लॉस लगाओ, ठीक है। उसके बाद देखो एक पोजीशन पे भी नीचे सेल ऑर्डर लगा दो, ऊपर स्टॉप लॉस लगाओ। जब बुलिश कैंडलस्टिक सपोर्ट देता है ये क्वीन कैंडल को, तब ज्यादा ये फायदेमंद है। तो इसके ऊपर थोड़ा काम करना सीखो। ये भी एक है, ये वाला भी एक है। और ये चार्ट पे सबसे ज्यादा अच्छा वाला ट्रेड कहाँ पे होगा, एक पोजीशन पे होगा। ये जो छोटा कैंडल है ये सपोर्टेड बाय ग्रीन कैंडल, ये बहुत ज्यादा पावरफुल कैंडल है। ये जो छोटा है तो फिर आप ज्यादा क्वांटिटी लेके काम कर सकते हो और स्टॉप लॉस बहुत छोटा रखना पड़ेगा, तो आपका रिस्क बहुत कम है और रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा मिलेगा। ओके, तो और एक चार्ट पे लेके चलता हूँ तो और ज़्यादा क्लियरिटी आ जाएगा। देखो यहाँ पे एक्सिस बैंक का चार्ट लिया पाँच मिनट का, तो यहाँ पे देखो ये जो क्वीन कैंडल है सपोर्टेड बाय ग्रीन कैंडल और ये पहले ही स्ट्रॉन्ग बियरिश मूवमेंट है, ठीक है। तो आप बिंदास कहाँ पे सेल करोगे, ये पोजीशन पे सेल करना है, स्टॉप लॉस यहाँ पे रखोगे। अभी मान लो आप बोलोगे कि ये भी तो एक क्वीन कैंडलस्टिक है, तो फिर यहाँ पे मैं सेल साइड पे जाऊंगा, तो देख लो अभी कैसे आप बच जाओगे। तो आपको लिमिट ऑर्डर देके सेल करना था ये पोजीशन पे, स्टॉप लॉस ऊपर रखते थे, लेकिन देखा कि next candle green candle produce हुआ और आपका ये जो लिमिट ऑर्डर है ये ऑर्डर भी एग्जीक्यूट हुआ नहीं, तो आपको बचा दिया। उसके बाद देख रहे हो कि ये कैंडलस्टिक जब फॉर्मेशन हुआ तो आप बिंदास Trading करोगे। यहाँ पे भी ऐसे ही है सेम। ये सब जो छोटा कैंडल होता है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल कैंडल होता है, तो इसके ऊपर अगर आप ध्यान से काम करोगे तो आप बहुत कुछ आप फायदेमंद रहोगे। देख लो यहाँ पे भी ऐसे ही है, ये भी एक है, ये भी एक है। तो स्ट्रॉन्ग बियरिश ट्रेंड में Inverted Hammer Candlestick फॉर्मेशन, इसके ऊपर अगर Trading करोगे तो आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल रह पाओगे। सिर्फ आपको ट्रेड मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट ये दोनों ठीक ढंग से करने का है बस। अभी एक चीज़ आप थोड़ा रिव्यू कर लो, जो मैंने बोला कि ये कैंडलस्टिक फॉर्मेशन आपको बहुत हायर सेफ्टी दे सकता है, तो वो कैसे, वो थोड़ा समझने का प्रयास करो। देखो ये जो ग्रीन कैंडल हुआ ये Inverted Hammer शेप का नहीं है, हैमर कैंडलस्टिक है। तो फिर आप कहाँ पे सेल करोगे, आपका व्यू जनरली बियरिश होना चाहिए, तो आप ये पोजीशन पे सेल करते, ये वीक का बीच में स्टॉप लॉस ऊपर रखते थे। देखो नेक्स्ट कैंडल में आपको ये जो कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ तो आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ नहीं, आपको बचा दिया। फिर ये जो कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ था, अगर मान लो आपका व्यू बुलिश है इस वक्त, तो फिर आप ये पोजीशन पे बाइंग करते हैं, स्टॉप लॉस नीचे रखते। देखो नेक्स्ट कैंडल में ये कैंडल फॉर्मेशन हुआ और आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ ही नहीं, बचा दिया, समझा? तो इसी हिसाब से आपको Trading करना है। देख लो ये पोजीशन पे भी देखो, अगर आपका व्यू अगर बुलिश रहता तो भी आप ये पोजीशन अगर बाई करते ये पोजीशन में, तो फिर आपका वो ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ नहीं, फिर नीचे ये रेड कैंडल प्रोड्यूस हुआ तो आपको बचा दिया। फिर यहाँ पे भी देखो तो ये कैंडलस्टिक के ऊपर आप काम करना सीखो, बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा आपको, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे भी बहुत सारा ऐसा है, देख लो। ओके, तो Trading मेथड सिंपल रखो, जितना सिंपल हो सके। सिर्फ आप लोगों को trading psychology, mindset, trade management, money management, इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, इसके ऊपर थोड़ा काम करना चाहिए, कैलकुलेशन करना चाहिए, थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स भी आना चाहिए, सिंपल कैलकुलेशन आना चाहिए, तब आप बहुत कुछ कर सकते हो। ओके, इसके लिए बहुत टफ कॉम्प्लिकेटेड Strategy ढूंढने का ज़रूरत नहीं है, कोई खाली पॉकेट का पेड कोर्स करने का ज़रूरत नहीं है। और ये pullback and scaling strategy ये सब सीख लो, काम पे आएगा। Price Action trader बनो तो ज़िंदगी में बहुत कुछ कर सकते हो। तो चलो, हरे कृष्णा।